आज की इस वीडियो में मैं आपको ये बताने वाली हूँ कि अगर आपके दाथ जो हैं जो चह वाले दाथ होते जो आपके खाने को चबाने में मदद करते हैं अगर किसी कारण से तूट जाते हैं तो उनके क्या ट्रीटमेंट जो है वो करके आपके दाथ को सेफ किया जा सकत वीडियो इन्फॉर्मेटिव रहेगा आंतर तक जरू देखिएगा उसके बाद भी अगर आपके मन में इसे रिलेटिड कोई भी कुश्चन आये कोई डाउट हो तो कमेंट जरूर कीजेगा बहुत जल इसका अंसर करेंगे अगर उसके बाद को बचाया नहीं जा सकता है सिर्फ अब दान को आपको निकलवाने ही पड़ेगा या फिर अगर खाना खाते समय कोई कंकर आपके दान्तों के उपर आजा तो दान्त जो है वो चानक से चटक जाते हैं और उसके बाद आपको काफी ज़्यादा दिक्कत महसूस करते हैं खाना-खाने में आपको दर्द होता है आप किसी से बात करते हैं उस समय भी आपको बहुत uneasy सा फील होता है हमेशा हलकी-हलकी सी कन-कनाहट जन जनाहट या फिर दर्द जो है वो मैसूस होते रहता है तो इस कंडिशन में कि आपके दान्त को सिर्फ निकलवाया जा सकता है या यह जानने के लिए वीडियो को अंतर तक जरूर देखिएगा, सबसे पहरे तो हम लोग यह समझ लेते हैं कि जो दात होती है, दात के अंदर में एक नश होती है, जो बहुत ही सौफ्ट होती है और वही आपके दात की सप्लाई करती है, जिससे आपके दात जो है वो जिवीत देता है, जब भी कभी आपके दात चटकते हैं, तो वो देखना होता है कि आपके दात का कितना पोर्शन जो है, वो इन्वाल्व हो चुका है, जैसे कि अगर आपके सिर्फ इनेमल का पार्ट अगर टूटा हुआ है, तो कोई प्रॉब्लम की बात नहीं है, सिर्फ एक प्रॉटे से फिलिंग से आपको उसको ठीक किया जा सकता है, अगर आपके दात के इनेमल और डैन टाइन दोनों जो पार्ट होते हैं, अगर वहां तक आपके दात जो है, वो तूट गये हैं, तो ऐसे कंडिशन में आपको दर्द भी हो सकता है, जनजनाहाट भी मैसूस हो स क्रिटमेंट कहते हैं, फिससे दानों के ऊपर क्राउन कर दिया जाता है, जिसे कि दान आपके जो हएं, वो लंबे समय तक चलते रहेंगे, कुछ ऐसे कंडिशन्स भी होते हैं, जिसमें दान बीचों बीच से चटक जाते हैं, जिसके हैं उनको बचाना मुस्किल हो जाता है थोड़ा भी दांत का part अगर हिलता है तो आपको बहुत ज़्यादा दर्द महसूस होता है फिर ऐसे condition में वो आपके दांत को निकाल दिया जाता है फिर वहाँ पे कैपिंग कर दे जाते हैं आपको कुछ ऐसे टिप्स बताते हैं कि जब भी कभी आपके दांत अचानक से अगर शटक जा तो उस कंडिशन में आपको क्या करना चाहिए सबसे पहले तो उसको हिला हिला करके आपको ये चेक नहीं करना है कि आपका दांत जो है वो कितना ज्यादा टूटा है होसकता है कि दांत के कुछी पार जो है वो एक्सपोज हुए हैं बट आपके हिलाने की वज़े से आपके नस जो हैं वो भी एक्सपोज हो जाते हैं या फिर उन्हें से ब्लेडंग होने लगेगी तो फिर ऐसे kanडिशन में दांत को सेव करना मुस्किल हो जाता है और अगर आपके दांग अभी तुरन चटके हैं तो कोशिश कीज़े कि एक से दो घंटे में आप अपने नियर के डेंटिस्ट के पास जा करके अपने दांग को सेफ करवा लें अधर्वाइस वो दांग जो हैं वो बहुत जादे लंबे समय तक हवा और पानी के जो है वो कॉंटक्ट में रहेंगे तो उससे आपके जो एक्स्पोजर है पल्पका वो बहुत जादा हो सकता है जिसे कि आपके दांग को सेफ नहीं किया जा सकता है और अगर आपके दांग जो है वो चटके हैं तो कोशिश ना करें कि उसके बच चबा चबा के की हो सकता है कि चबाने से जो है फिर से दांग ठीक हो जाएंगे वो पाट जो है जो अभी हलका दर्द कर रहा है वो अपने जगा पे आ जाएगा तो ऐसी ये सब गलग फैमिया जो है आप अपने माइंड से निकाल लीजेगा और तुरंत ही अगर दांटों के उपर चोट लगता है तो तुरंत ही अपने नियर के डैंटिस के पास जाकर के अपना प्रॉपर ट्रीटमेंट लेकर के अपने ये जो ग्रेक्ट टूथ होते हैं उनको आप बचा सकते हैं य जिनमें पारिया की प्रॉब्लम होती है या जो लोगों का दांट जो है वो बहुत ज्यादा कमजोर हो चुका होता है ड्यूटि उनको डियाबर्टीज होता है बहुत लंबे समय तक वो पर टेंसिव की मैडिसिन्स लेते हैं तो इस वज़ए से भी उनके दांट जो है वो चुझ को折ू कर दांट जो होता है या तो आपको बिलकुल सेफकर सकते हैं बर आपको जरूरत होती है एकदम तुर dependent से अपने जो dentist होते हैं उनके पास जा करके अपना proper treatment लेने के I hope कि आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा, समंध में आया होगा अच्छा लगए हो तो like जरूर कीजेगा, ऐसे लोग के शाथ share जरूर कीजेगा जो लोग जो अपने cracked tooth को लेकर के बहुत जादा aware नहीं होते हैं और वो सोचते हैं कि आज निकलवाएं या एक महिने के बाद निकलवाएं निकलवाना ही एक last option है तो इसलिए आपके साथ हर छोटे से छोटे information को share करते रहेंगे, लाते रहेंगे नेने वीडियो सब्तक के लिए अपना ख्याल रखेगा, अपने आज पास के लोग का ध्यान रखेगा ठेक केर, बाबाई